पौराणिक कथाएं जिनमें बसा है हमारी सनातन संस्कृति का सार, दिव्य कथाओं के भक्ति रस का मूल आधार। ARYYAVArt, भारत का स्वाभिमान। सब्सक्राइब करें।
प्रिय दर्शकों, ARYYAVArt में आपका स्वागत है। हमने पहले मेष राशि के लिए और वृषभ राशि के लिए बताया था। आज नंबर है मिथुन राशि का। मिथुन राशि का स्वामी बुध है और हरी राशि है, ये कन्या दिखती है इसके अंदर। और बुध हरा ग्रह है तो ग्रीनरी के लिए होता है बुध, और छाया ग्रह है, ये उत्तर दिशा में इसका अस्तित्व है। मिथुन राशि वालों की जो हाइट होती है वो पाँच फुट दस इंच से लेके पाँच फुट आठ इंच तक होती है। मिथुन राशि वाले ज़्यादातर व्यापारी होते हैं, बिजनेसमैन होते हैं और इनका जो चेहरा होता है गोल होता है, आंखें काली होती हैं और बाल भी काले होते हैं। मिथुन राशि वालों का जो दिमाग होता है बहुत तेज़ होता है, बिजनेस के अंदर, पढ़ाई के अंदर काफ़ी अच्छे स्केल पे जाते हैं और सर्विस में भी अच्छे जनरल मैनेजर, सीईओ तक बनते हैं। मिथुन राशि का जो चाल चलन है अच्छा होता है और ये बहुत ईमानदार लोग होते हैं, बहुत तरक्की करते हैं। मिथुन राशि जो है पहले घर में ठीक होती है, मंगल इसका स्वामी है तो मंगल जो है वो इसका दोस्त है। दूसरे घर में दूसरा शुक्र का घर है, उसमें भी नॉर्मल होता है, ठीक होता है। दूसरे घर में जब मिथुन राशि आए तो कुटुंब से प्रॉपर्टी, ज़मीन ज़्यादा, एग्रीकल्चर ज़मीन भी मिलती है। तीसरे घर में मिथुन राशि अपना इसका घर है मिथुन राशि का, तो मिथुन राशि जे तीसरे घर में मिथुन राशि है तो भाई बहनों का बहुत प्यार होता है। तो जैन जो पुरुष होता है उसके दो बहनें होती हैं, तीन बहनें होती हैं, एक बहन होती है, तो बहन जरूर होती है मिथुन राशि वालों की। तो तीसरे घर में बहुत प्यार मोहब्बत होता है, त्यौहार अच्छे मनाते हैं ये लोग, ये खुश खुश रहते हैं भाई बहन, इनमें बहुत प्यार होता है। चौथे घर में मिथुन राशि आ जाए तो माता की सेवा करता है, चाहे वो लड़की है चाहे वो लड़का है, तो माता से बहुत प्रेम होता है। पांचवें घर में मिथुन राशि आ जाए तो अच्छी स्टडी करते हैं लोग, बिजनेसमैन भी होते हैं और पढ़ते भी हैं, जज तक बन जाते हैं, आईपीएस डॉक्टर भी बनते हैं, डॉक्टर भी बनते हैं लोग। तो मिथुन राशि पांचवें घर में बहुत ही शुभ मानी जाती है, सूर्य के घर में। तो सूर्य का घर होता है मिथुन, बुध और सूर्य आपस में मिलके बुध द्वितीय योग बनाते हैं, तो बुद्धिमान होते हैं। छठे घर में इसी का घर है, बुध का स्वामी है, तो इसमें कन्या राशि होती है। पर मिथुन राशि आ जाए तो इंसान बहुत आगे बढ़ता है, उसकी रेपुटेशन काफ़ी होती है। तो दुनिया में उसका नाम होता है, तो उसकी रेपुटेशन सूर्य की तरह वो चमकता है। सातवें घर में मिथुन राशि आ जाए तो अच्छा शादी होती है, अच्छी पत्नी मिलती है, पत्नी को पति अच्छा मिलता है। ये दोनों के लिए है, लड़का के लड़की के लिए, पुरुष के लिए, स्त्री के लिए ये राशि एक जैसी होती है, सम्मान होती है। आठवें घर में ये मिथुन राशि आ जाए थोड़ी सी प्रॉब्लम देती है, पेट की प्रॉब्लमें होती हैं, घुटनों की प्रॉब्लम होती है, छाती की प्रॉब्लम होती हैं, पर बहुत मेजर प्रॉब्लम नहीं होती। नौवें घर में मिथुन राशि बहुत ज़्यादा वीक हो जाती है, क्योंकि बृहस्पति के घर में आके, क्योंकि बृहस्पति और बुध आपस में एंटी हैं, इसीलिए तो पूजा पाठ में भी कम मन लगता है और थोड़ा सा मिथुन राशि कमज़ोर होने के कारण सिर में पेन रखती है और घुटनों का दर्द बहुत हो जाता है। दसवें घर में मिथुन राशि बहुत ही अच्छी होती है, ये शनि का घर होता है और मिथुन राशि इसमें शनि और बुध आपस में परम मित्र हैं, दोनों मिलके बिजनेस सहयोग बनाते हैं और पिता का सहयोग मिलता है, पिता बहुत ज़्यादा साथ देता है, ज़िंदगी में प्रॉपर्टी बहुत हो जाती है और अच्छे बिजनेस चलते हैं, फैक्ट्रियाँ तक लग जाती हैं। ग्यारहवें लाभ भवन में ये कुंभ राशि का घर है, शनि का घर है, इसमें इसमें भी मिथुन राशि आके बहुत बड़ा बिजनेसमैन बनाती है या बहुत बड़ा ऑफिसर बनाती है, गवर्नमेंट में राजनीति में भी ले जाते हैं मिथुन राशि वालों को। तो बारहवें घर में मिथुन राशि बिल्कुल जीरो हो जाती है। प्यारे दर्शकों, बारहवें घर में मिथुन राशि नीच हो जाती है, बुध नीच हो जाता है, तो खर्चा ही खर्चा होता है। आप सौ रुपये कमाओगे तो पाँच सौ रुपये आपका खर्चा रहेगा। तो मिथुन राशि जिनकी बारहवें घर के घर में है, उनको मैं ये सचेत कराना चाहता हूँ कि संभल के चलें, कोई भी काम, कोई भी पेपर, कोई भी ऐसा कागज़ पे साइन ना करें बिना पढ़े, क्योंकि इनके साथ धोखा बहुत होता है, प्रॉपर्टियाँ तक छिन जाती हैं मिथुन राशि वालों की। ये बारहवें बारहवें घर में मिथुन राशि है, बुध बारहवें घर में है, तो बुध जब बारहवें घर में और मिथुन राशि इकट्ठी आ जाए तो धोखेबाजी बहुत होती है, फ्रॉड बहुत होते हैं, तो बच के रहना चाहिए। अब मिथुन राशि वालों का क्या इलाज है? बुधवार को हल्के ग्रीन कपड़े पहने तो बुध ठीक रहेगा, व्यापार में वृद्धि होगी। और गौओं को हरा चारा जरूर खिलाएं बुधवार को। गौ माता की सेवा करने से ही मिथुन राशि खुश होती है और बुध ग्रह बहुत खुश होता है, वो खुद भी हरा है और गौ गौ माता को हरा चारा देने से बहुत अच्छा रहता है। हो सके तो गौ माता के तिलक भी करें बुधवार को। हर बुधवार को चार बुधवार आते हैं प्रिय दर्शकों, जिनकी मिथुन राशि है उनको चारों बुधवार को गौशाला में जाके एक बार में या तो चारा गिरवा देना चाहिए या उनका जो सूखा चारा वो दे देना चाहिए, हरा चारा जरूर देना चाहिए।
जो गृहस्थ जीवन में लेडीज हैं, ये वो गौशाला में नहीं जाती तो कई बार गौ माता या नंदी वगैरह हमें मिल जाते हैं यहाँ घूमते घर के आगे, तो चार पांच पालक की गुट्टी लें बुधवार को, तो अपना हाथ लगा के या पति के नाम का नाम लेके गौ माता को खिलाएं, तो पालक खुश होके खाती है। और मेथी गौ माता कम खाती है, उसको कड़वी लगती है। और पालक के साथ गुड़ की एक छोटी सी डली भी उसको दें तो गौ माता से नीचे अखबार बिछा के ही उनको देना चाहिए, जहाज से खिलाना चाहिए। कोई ऐसा बर्तन रख लें, तसला टाइप या कोई जिसमें आप डाल सकते हो। नीचे धरती पे डालोगे तो मिट्टी लगेगी, तो अनादर होता दान का। दान भी ऐसा करना चाहिए सम्मान के साथ। गौ माता के भी सम्मान होना चाहिए, पूजा करनी चाहिए, गौ माता का आदर मान करना चाहिए, उसको नीचे नहीं फेंकना चाहिए। गौ माता को हरा चारा खिलाने से मिथुन राशि वालों का बहुत भला होता है और ज़िंदगी में खुशी मिलती है। पति पत्नी ठीक रहते हैं, माता पिता ठीक रहते हैं, भाई बहन ठीक रहते हैं। अब आपको मैं ब्रेक के बाद और बताता हूँ।
सनातन परंपरा का सच्चा साथी Aryyavart, भारत का स्वाभिमान।
प्रिय दर्शकों, Aryyavart में आपका स्वागत है। अब मिथुन राशि के लिए मैं बहुत खास चीज़ें बताता हूँ। तो मिथुन राशि वाले ज़्यादातर ईस्ट वाले घर में रहते हैं। ईस्ट का घर इनको सबसे शुभ माना जाता है और उससे सबसे ज़्यादा शुभ माना जाता है नॉर्थ का घर। ईस्ट मैंने पूरब, नॉर्थ मैंने उत्तर। तो मिथुन राशि वालों को कपड़े का काम सूट बैठता है, केमिकल का काम सूट बैठता है और इनको ग्रीन रंग के कपड़े लेडीज या जेंट्स को बुधवार को पहनने चाहिए। मिथुन राशि वाले जो होते हैं बहुत ही अच्छे और शरीफ माने जाते हैं। ये बहुत भोले होते हैं। जब मैंने बताया ना बारहवें घर में मिथुन राशि और बुध आ जाए तो इनको बच के रहना चाहिए। दोस्ती में, मित्रता में और रिश्तेदारी में भी इनको चीटिंग मिलती है, धोखेबाजी मिलती है। मिथुन राशि जो है बहुत ही शरीफ अच्छी राशि है, पर बिजनेस में ये तेज़ होते हैं, कई बार इनसे चीटिंग हो जाती है। मिथुन राशि वालों को हरियाली अपने घर में लगानी चाहिए। सबसे बढ़िया है तुलसी के पेड़ होने चाहिए, उनको सूखने मत दो। सर्दियों में सर्दी से पेड़ सूख जाते हैं तो उनको छाया दो, गर्मियों से गर्मी से पेड़ सूख जाते हैं तुलसी के, तो तब भी उनको छाया दो। तो तुलसी कभी भी सूखने मत दो अपने घर में, और तुलसी का सेवन जरूर करो बुधवार को। एकादशी और द्वादशी को तुलसी नहीं तोड़नी चाहिए और रविवार को भी तुलसी नहीं तोड़नी चाहिए। इन दिनों में इनका बैन होता है और जो शास्त्रों में लिखा हुआ है वही हम पढ़ के स्टडी करके हम लोग आपको बताते हैं। Aryyavart जो है आपको हर एक चीज़ का समाधान बताएगा और हर एक चीज़ आपको बताएगा, एक एक चीज़ आध्यात्मिक की चीज़ें भी बताएगा। आप रामायण की बात पूछोगे तो उसको भी सवाल दोगे, आप महाभारत के लिए पूछोगे तो क्या किस कौन कौन से ऋषि मुनि हुए हैं, कैसे कैसे हुए हैं, क्या क्या उनके उन्होंने क्या क्या अपने समाधान दिए, हमें कौन कौन सी सुविधाएं दी हैं ऋषि मुनि ने, वो भी Aryyavart आपको बताएगा। Aryyavart हर एक सेवा के लिए तैयार है।
प्रिय दर्शकों, मिथुन राशि वालों को तुलसी का सेवन करना चाहिए और एकादशी और द्वादशी और रविवार को तुलसी नहीं तोड़नी चाहिए, चाहे उस दिन बुधवार क्यों ना हो, इसका खास ध्यान रखना आपने। प्रिय दर्शकों, जो मिथुन राशि वाले हैं उनका जो रत्न है वो है पन्ना, ग्रीन रंग का पन्ना आता है, उसका ऊपर रत्न है ओनक्स, ओनक्स भी पन्ना ही बोलते हैं उसका। ये दो ही इसके रत्न हैं, तो ये रत्न पहनने चाहिए। ये आपको बहुत ज़्यादा व्यापार में घाटा हो रहा है या प्रॉब्लम आ रही है तो सबसे छोटी उंगली में, सबसे छोटी उंगली में सवा पाँच रत्ती, सवा सात रत्ती, सवा ग्यारह रत्ती का पन्ना पहने। ये उसके आगे पीछे डायमंड लगा के पहनोगे तो सोने पे सुहागा है। जब ARYYAVART आप कुंडली भेजोगे तो मिथुन राशि वालों का पन्ने के लिए पहनना है, घाटे में जा रहे हो क्या है, तो हम आपको सलाह देंगे। और हमारे पास रत्न भी हैं जो कि लैब टेस्ट होके ही आते हैं हमारे पास। हम लैब टेस्ट होके रत्न आपको प्रूफ भी देंगे, पेपर वर्क करके देंगे और अंगूठियाँ बना के देंगे। प्रिय दर्शकों, हमारी जो संस्था ARYYAVART है ये कुंडलियाँ भी देखती है और जो मिथुन राशि और कन्या राशि का जो अंक होता है वो पाँच होता है। पाँच अंक बुध का है तो पाँच अंक विद्या के हिसाब से। मगर मेरी ये प्रार्थना है कि बुधवार को हरा चारा गौ माता को जरूर खिलाएं और उसके चरणों में थोड़ा सा दूर दूर से ही मत्था टेकें। कई बार गौ माता भी मारने के लिए पीछे पड़ जाती है, मगर देखना चाहिए कि थोड़ा दूर रहना चाहिए, मगर चारा जरूर खिलाएं। और आपको कोई प्रॉब्लम है, आपकी ज़्यादातर मिथुन राशि वालों को आँखों में प्रॉब्लम होती है तो नब्बे परसेंट अस्सी परसेंट मिथुन राशि वालों के चश्मे लगे होते हैं। तो आँखों की प्रॉब्लम के लिए आपको आंवले का मुरब्बा खाना चाहिए, आंवले का चूर्ण खाना चाहिए। और पन्ना पहनने के बाद जो आँखों का नंबर है वो बढ़ता नहीं, कम ही हो जाता है। पन्ना हरियाली देता है, पेट को ठीक करता है, पेट की प्रॉब्लम को भी ठीक करता है, बिजनेस को भी ठीक करता है। तो पन्ने के साथ डायमंड भी पहन सकते हो। जब पन्ने के आगे पीछे एक डायमंड वाली अंगूठी बनती है कणियों की, पाँच पाँच सेंट के डायमंड होते हैं और सवा पाँच का पन्ना होता है, सवा सात का पन्ना होता है, गोल्ड में अंगूठी होती है। बिजनेसमैन को पहननी चाहिए, तो बिजनेस उसका दिन रात चौगुनी दिन दुगनी तरक्की करते हैं लोग। जिन जो आप जब आप कुंडली भेजोगे ARYYAVART को तो हम आपके समाधान बताएंगे। अब आगे हम मिलेंगे दूसरी कर्क राशि के लिए। जब तक के लिए जय सदाशिव।
ARYYAVART भारत का स्वाभिमान, हमारा सेवा भाव और संकल्प शक्ति है ARYYAVART. आपके द्वारा बुक करी गई हर पूजन सेवा व सामग्री में से एक हिस्सा गौ सेवा में लगाया जाएगा, जिससे न केवल आपको सुख शांति मिलेगी अपितु गौदान सदृश पुण्य की भी प्राप्ति होगी।
दान असंख्य पापों को नष्ट कर देता है। दान ही धर्म का पूर्णत्व और उसका आभूषण है।